अलपी का फॉर्म आप भर रहे हैं और जैसे सारी डिटेल फिल करने का रख क्रिएट एन एकाउंट को क्लिक करते हैं तो आपके सामने में यह दोनों पॉप अप खुल जाता है आपको आगे बढ़ने ही नहीं दिया जाता है आप पाले स्टेप में ही रेश्टेशन ही निकर पाते हैं और यह प्रोब्लेम आपको बार बार परिशन कर रहा है तो आज के इस वीडियो में आपको पूरी तरह से सलुशन मिलने वाला है और हंड़ेट परसेंट आपको सलुशन देंगे सिर्फ तीन स्टेप आपको करना है और आप अपने मोबाइल से एलपी का फॉर्म बहुत आसान तरीके से भर पाएंगे और रेजिटेशन बहुत आसान तरीके से कर पाएंगे तो कैसे करना है पूरी तरीके से मापको बताएंगे तीन स्टेप आपको करना है तो और कैसे करना सब को बताएंगे तो इस वीडियो में आप लाश्ट तक बने रहेगा तो आपको एक पाहला करना है इसको आप सेटिंग करना है जिसे हब आप सेटिंग करना है यहां पे देख रहे होंगे यहां पे भी अगर हम create an account कर रहे हैं तो यहां पर भी वही दो प्रोग्लम करना पड़ा है यहां पर इसको आसान तरीके से आप कंट्रोल कर सकते हैं इसको रिवीव कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं देखिए और यहां पर सेटिंग करके देखें नहीं हो पा रहा था लेकिन यहां से काफी और यहां पर अपको दिखेंगा एकसेसिबिलिटी का इसको जैसे आप क्लिक करेंगी तो आपके सामने में यह 100% दिखेंगा फॉंट साइज और यह बिल्कुल कम जैदा नहीं होगा यहां पर क्या करना है automatic font size ये जो है,ika हुआ, इसको off कर देना है, इसके बाद आपको ये जो है 100%, इसको कम कर देना 50% पे ला देना है, इसके बाद आपको फिर से ये form जैसे आप खुलेंगे, तो आपकी सामने में वही रोलोगेवाला है, यहाँ पही क्या आगए, आपकी सामने में, यहाँ पे preview, preview and करेंगे तो आप बहुत असान तरीके से इस फॉर्म को समिट कर पाएंगे आप देख सकते हैं यहां पर क्रॉम बुर्जर से जैसे हम फोल रहा है यहां पर दोहीं अप्शन आ रहा था क्रियेट एन अकॉंट और लगिंग का तीसरा कोई अप्शन नहीं यहां से हम फाइलफॉक्स से आप देख सकते हैं यहां पर प्रिव्यू एंड क्रियेट एन अकॉंट का उप्शन आ रहा है और यहां से आसान तरीके से आप जो है आप पर्म को फिल कर सकते हैं उमीद करते हैं यह वीडियो आप लोगों के लिए कापी हैल्फुल हुआ होगा मिलते अगले वीडियो में सब तक कि लिए जय हिंदू अन्दे मात्रम